नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। नागरिकता संशोधन कानून जिसको लेकर शाहीन बाग में और वहां की महिलाएं अभी भी धरने पर बैठी हैं। ये धर-, धरना एक महीने से ऊपर हो चुका है। अब इस धरने को लेकर वहां पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह वहां पर पहुंचे हैं और उन्होंने जनता का पूरा समर्थन किया है। कांग्रेस पार्टी लगातार देखी जा रही है कि जहां भी कुछ भी होता हुआ दिखाई दे रहा है वो जनता के समर्थन में आती है। आप उसको राजनीतिक मुद्दा दे दीजिए, निजी मुद्दा दे दीजिए या जनता के साथ चलना चाहती है, कुछ भी कहिए, लेकिन अभी फिलहाल वो जनता के साथ ही है। जो जनता को चाहिए वो पार्टी देती हुई नजर आ रही है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, तीन पार्टियां टक्कर पर है, लेकिन जनता का हित को लेकर जो सबसे ज्यादा सोचती हुई नजर आ रही है वो अभी कांग्रेस दिखाई दे रही है। आम आदमी पार्टी भी है, लेकिन सबसे ज्यादा जनता के लिए कांग्रेस, क्योंकि जितने भी परेशानियां अभी जनता झेलती हुई नजर आ रही है नागरिकता संशोधन कानून को लेकर, कभी प्रियंका गांधी वाड्रा, कभी राहुल गांधी, तो कभी सोनिया गांधी खुद उनके पास गए हैं और उनको आश्वासन दिया है और उनके साथ कदम से कदम मिलाकर खड़े रहे हैं। अब ऐसे में दिग्विजय सिंह पहुंचे हैं। दिग्विजय सिंह ने कहा कि मैं इसे राजनीतिक मंच नहीं बनने दूंगा, मैं भाजपा की तरह यहाँ पर नहीं बोलूंगा, मैं वो काम नहीं करूंगा जो एक राजनीतिक, अ, लोग करते हैं, जिनका मकसद सिर्फ वोट पाना होता है, जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ भ्रमित करना होता है और गलत बयानबाजी करना होता है। उन्होंने कहा कि शाहीन बाग का धरना मिसाल है उन लोगों के लिए और उन सरकार के लिए और उनकी आंखें खोलने के लिए जो लगातार अभी भी यहाँ की महिलाएं बैठी हुई हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस पर निशाना साधते हुए उन्होंने बोला कि ये जो भी पुलिस के जरिए कार्य किया जा रहा है या जबरन हटाया जा रहा है लोगों को या स्टूडेंट के ऊपर प्रहार किया जा रहा है, नुकसान पहुंचाया जा रहा है, लोगों को जबरदस्ती नुकसान पहुंचाया जा रहा है, दरअसल ये पुलिस के आका करवा रहे हैं। उन्होंने किसी पार्टी को लेकर तो नहीं बोला, लेकिन उन्होंने सिर्फ ये बोला कि पुलिस के आका करवाते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि पुलिस को जो चलाते हैं, केंद्र सरकार में जो है, उनको लेकर निशाना साधते हुए दिग्विजय सिंह ने बोला। और उन्होंने ये भी बोला कि मैं यहाँ ये नहीं बोलूँगा कि हम लोग मोदी के इस नीतियों के खिलाफ हैं, हम संविधान को नहीं मानते, हम मोदी के संविधान को नहीं मानते, हम अंबेडकर के संविधान को मानते हैं। सीए विरोधी नारे लगाना या तमाम तरह की मैं ऐसी कोई बात नहीं करूंगा जो सभी राजनीतिक नेता करते हैं या पार्टी के लोग करते हुए नजर आते हैं। मुझसे भी कहा गया कि आप मंच पे जा रहे हैं तो आप सीए विरोध में कुछ बोले, लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता क्योंकि मैं समझता हूं जनता क्या चाहती है और जनता किन परेशानियों से जूझ रही है। इसी के साथ साथ जब उन्होंने पुलिस का मुद्दा उठाया तो उन्होंने कहा कि पुलिस कह रही थी कि इन तमाम मुद्दों को लेकर कि वो एनएसए लागू कर देगी, एनएसए लगा देगी अगर आप ये धरना नहीं हटाते या जनता को तमाम परेशानियां पहुंचाने के लिए एनएसए लागू करने की बात की जा रही थी पुलिस के जरिए। तो ऐसे में उन्होंने देवेंद्र सिंह का मुद्दा उठा लिया, जो जिन्होंने उन आतंकवादियों को पनाह दी थी, हिजबुल के आतंकवादियों को अपने घर में रहने के लिए जगह दी थी, एक तरह से इस अपराध को, इस घटना को अंजाम दिया था। उन्होंने कहा कि उनके ऊपर आपने क्यों एनएसए लागू नहीं किया, क्यों नहीं लगाया? अब आप यहाँ पर जनता के ऊपर ये लगाने की बात करते हैं, आपने देवेंद्र के खिलाफ क्यों नहीं किया? तो उन्होंने कहा ये एक साजिश है, भारतीय जनता पार्टी की साजिश है जो ये करती हुई नजर आ रही है, अपने लोगों को बचाती हुई नजर आ रही है और तमाम लोगों को परेशानियों में डाल रही है। अब इन उन सब मुद्दों को उठा के दिग्विजय सिंह ने जो भी कुछ बोला, सोलह आने सच मान लीजिए, और उनका बयान कहीं ना कहीं सही है और जनता हित के लिए है। अब क्या कहते हैं आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9 news.